गुट मॉर्निंग चिल्रेंग हमने कहां तक नमबर सीखे? वन से लेके 4040 तब तो अभी 4040 से आगे अभी 40, 40 की 4040 40 तक पढ़ा ना हमने? तो अभी कौनसी लाइन चालो होगी? 40 की लाइन तो 40 में अभी सबसे आगे क्या हैगा? 4, 4, 0 में 4 था ना पहले? तो अभी 4 की लाइन चालो हो गई तो सबसे पहले लिखेंगे 4, 9, 1 तो ये हो गया हमारा नमबर 4, 1 41 रिपीट करेंगे 4, 1 41 अफ़ तर 41 नमबर आएगा 42 42 में भी क्या लिखेंगे? सबसे पहले 4 और ये हो गया हमारा नमबर 42 42 42 42 देख लिए आप 41 and 42 नमबर कैसे लिखते हैं? देख लिए ना? चलो आगे अब सब में क्या आएगा? 4 और पीछे 1, 2, 3, 4, 5 ऐसे पुरी लाइन आएगी 9 दर ओके? तो ये हो गया 41 42 चलो तो बुक निकालो और मैं बनाऊंगी बॉक बुक में लिखेंगे ना अभी मेरे बॉक से ड्रोग हो गए आपने बुक निकाल ली ना? चलो सबसे पहले उप़र लिखेंगे t o dot t o हमें कितने नमबर लिखने है? 2 नमबर 41 एंड 42 तो दो बार t o t o ऐसे बनाएगे 2 t o के बीच में एक बॉक्स में dot कर दिये हैं सबने? चलो तो अभी सबसे पहले t के नीचे क्या लिखेंगे? 4 और o के नीचे 1 4 1 41 अभी क्या करेंगे? बोलेंगे और लिखेंगे सबसे पहले लिखते हैं 4 तो बोलेंगे 4 बोल लिखेंगे तब बोलेंगे 1 4 1 41 41 41 आप लोगोगो भी लिखना है मेरे चाथ-चाथ लिख रहे हो डा? वाईरी गुट 4 1 41 41 4 1 41 41 41 41 41 41 हो गया सबका 41? चलो तो फिर अब क्या करेंगे? सारी बोक्स में डॉट बनाएंगे ये डॉट हम इसलिए बनाते हैं क्योंकि आपको पता चले कि ये बोक्स हमें लिव करना है अगर आप डॉट नहीं बनाओगे तो आप गलती से यहाँ पर भी नमबर लिख दोगे तो वो गलत हो जाएगा हाना? इसलिए हम क्या करते हैं? बोक्स को लिव करने के लिए बोक्स छोड़ने के लिए डॉट बना देंगे ताकि आपको पता चले कि ये बोक्स में डॉट बनाया हुआ है तो हमें यहाँ पर नहीं लिखना है ओके? नाव 41 के बार नमबर लिखेंगे 42 42 कैसे लिखेंगे? 42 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 हो गया सबका फिनीश? देखो, मेरा भी फिनीश हो गया तो भी यहाँ पर देखो रिपीट करो मेरे साथ नमबर 4141, 41, 41, 41, 42, 42, 42, 41, 42 समझ में आ गए 41 and 42 ओके चलो क्लास वर्क आपको पूरा नीचे तक फिनिश करना है और होम वर्क में भी सेम 41, 42 दो पेज में दो बार लिखना है